जब पचानवे किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मोटर बोट समुद्र के खारे पानी के ऊपर दौड़ती है तो लगता है हम पानी के साथ बह नहीं रहे बल्कि उड़ रहे हैं। Hello friends, experience Kerala episode fourteen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे केरल के तिरुवनंतपुरम जिले में स्थित कोवलम की, जो कि अपने खूबसूरत बीचेस और नारियल के पेड़ों के कारण वर्ल्ड फेमस है। एक्चुअली में कोवलम का अर्थ ही होता है नारियल के पेड़ों का समूह। सुनहरी रेत को चूमती हुई सागर की लहरें देखने के लिए यहाँ दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ की खूबसूरती और वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ भी बड़ी संख्या में टूरिस्ट को यहाँ लाने का काम करती हैं। British missionary George Alfred Baker ने कोवलम के विकास में बहुत योगदान दिया और वे कोवलम की सुंदरता से इतने प्रभावित थे कि वे कभी अपने देश वापस गए ही नहीं और यहीं के होकर रह गए। और वो करते भी क्या, कोवलम की खूबसूरती है ही ऐसी कि किसी को भी यहाँ पर आकर वापस जाने का मन ही ना करे। शाम के समय तो ये खूबसूरती और बढ़ जाती है क्योंकि सनसेट के टाइम पर इसका नज़ारा कुछ अलग ही होता है। एक्चुअली इस बीच को सनसेट व्यू की वजह से भी बहुत प्रसिद्धि मिली है। और ये जो Kovalam Beach है इसका कोस्ट लाइन पंद्रह किलोमीटर तक फैला हुआ है और यह तीन मेजर बीचेस समुद्र beach, lighthouse beach and हवा बीच के संगम से बना हुआ है। इसी कारण इसको crescent बीच के नाम से भी जाना जाता है। इस बीच पर अनेक तरह की पेड एंड फ्री एक्टिविटीज़ की जाती हैं। फ्री में तो आप यहाँ पर स्विमिंग एंड सनबाथ ही ले सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो सब पेड हैं। यहाँ तक कि आपको शैक यूज़ करने के लिए भी प्रति घंटे के हिसाब से चार्ज देना होगा। और पेड एक्टिविटीज़ में सबसे फेमस जो एक्टिविटी है वो है स्पीड बोट सफारी। अगर आपको वाटर फोबिया है, यानी कि आपको पैरासेलिंग या सर्फिंग वगैरह से डर लगता है, तो आपके लिए ये एक्टिविटी सबसे बेस्ट है। पंद्रह से बीस मिनट की यह राइड आपको ज़िंदगी भर ना भूलने वाला एक्सपीरियंस देगी। पूरे ओशन को अच्छे से एक्सप्लोर करने का ये बेस्ट तरीका है। इस राइड के लिए आपको खर्च करने होंगे बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये पर बोट के हिसाब से। वैसे बार्गेनिंग करने के बाद आप कुछ रेट्स इनके कम करवा सकते हैं। इसके अलावा पैरासेलिंग एंजॉय कर सकते हैं आप यहाँ पर। बाईस सौ से सत्ताईस सौ रुपये का यह पैकेज होता है पर पर्सन के लिए। मतलब ट्वेंटी टू हंड्रेड में आपको पाँच छः मिनट की पैरासेलिंग राइड दी जाएगी, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में वाटर डिप मिलेगी। इस तरह से आपको समुद्र में उतारा जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और सत्ताईस सौ रुपये में आपको डिप के साथ साथ एक बढ़िया एच डी कैमरा भी हाथ में देंगे वो बांधकर, जिससे कि आप अपना एक लाइफ टाइम वाला एक्सपीरियंस कैप्चर कर पाएंगे। आप अपने आप से समुद्र में, गहरे समुद्र में अकेले ऊपर हवा में बातें कर सकेंगे और उसके कुछ रिकॉर्डेड मोमेंट अपने साथ ले जा भी सकेंगे घर।
ये बढ़िया है। ये देखो, ये देखो, ये देखो।
Oh God, wow, ये देखो देखो मेरे पैर नीचे लग रहे हैं, बिल्कुल मजा आया हुआ है भाई। ये।
बहुत ही अमेजिंग ये पैरासेलिंग की राइड होती है, वो आप मुझे देख ही रहे हैं मस्ती करते हुए। ज़मीन से सौ मीटर की ऊंचाई पर जाकर पूरे अरेबियन सी का बर्ड आई व्यू लेना अपने आप में ही अमेजिंग है। पैरासेलिंग में आपको एक पैराशूट के साथ बांध दिया जाता है और फिर वो पैराशूट एक बोट के साथ जुड़ा हुआ होता है। एक्सपर्ट्स यहाँ पर इस पैराशूट को धीरे धीरे हवा में भेजने और फिर ऊपर से नीचे पानी में लाकर डिप करवाने का काम बड़ी ही सहजता और सावधानी से करते हैं। Lighthouse beach specially parasailing के लिए फेमस है। आठ साल की उम्र से लेकर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर पैरासेलिंग कर सकता है। पाँच से छः मिनट पैरासेलिंग का टाइम होता है, जबकि चालीस मिनट आपको स्पीड बोट की राइड जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाती है, क्योंकि एक एक लोग को वो जब ऊपर पहुंचाते हैं पैरासेलिंग के थ्रू तो बाकी के लोग नीचे बैठकर बोट में स्पीड बोट का मज़ा ले सकते हैं। एक बोट में छः से सात लोगों को लेकर एक बार में जाया जाता है और तकरीबन चालीस मिनट का ये टाइम रहता है। पैरासेलिंग के अलावा यहाँ पर आप स्कूबा डाइविंग भी कर सकते हैं और स्कूबा डाइविंग के लिए आपको स्विमिंग नहीं भी आती तो भी चलेगा, क्योंकि एक्सपर्ट्स जो होते हैं वो आपको बिना स्विमिंग जाने ही आ, मतलब अगर आपको स्विमिंग नहीं भी आती तो भी वो आपको पानी के अंदर ले जाते हैं और इसके लिए आपको six thousand per person charge देना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये पर पर्सन के हिसाब से आप केकिंग कर सकते हैं। ये एक सोलो एक्टिविटी है। आप इसके अलावा आप अगर बहुत ही एडवेंचर सीकर हैं तो आप सी सर्फिंग कर सकते हैं। इसके चार्जेस जो हैं वो टाइम पर डिपेंड करते हैं कि आप कितनी देर सर्फिंग करना चाहते हैं। चार सौ रुपये से एक हज़ार रुपये प्रति पर्सन टाइम के हिसाब से यहाँ पर चार्ज लगता है। तो ये थी Kovalam बीच से जुड़ी हुई कुछ जानकारियाँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आप अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगले एपिसोड में कोई और एक्सपीरियंस के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.